एयरटेल का पोस्टपेड सिम लेना चाहिए या नहीं? देखो, अगर आप एयरटेल का पोस्टपेड सिम लेना चाहते हो, आप उसके बारे में जानना चाहते हो, तो इस वीडियो में मैं आपको Airtel Postpaid के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बताने वाला हूँ, जिसे देख के बाद में आप खुद डिसाइड कर सकते हो कि भाई आपको एयरटेल का पोस्टपेड सिम लेना चाहिए या फिर प्रीपेड ही आपके लिए सही रहेगा। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं Airtel Postpaid सिम के एडवांटेजेस के बारे में। तो सबसे पहला एडवांटेज यहाँ पे आपको मिलता है कस्टमर प्रायोरिटी का। अब देखो, ये एयरटेल ने अपनी वेबसाइट पे खुद मेंशन किया हुआ है कि जो पोस्टपेड यूजर है उनको यहाँ पे बेटर कस्टमर सर्विस मिलेगी। अगर आपको प्रीपेड सिम देखो, अगर आप यूज़ करते हो, कोई दिक्कत आ जाती है इंटरनेट स्पीड में या कुछ और भी प्रॉब्लम आ जाती है, आप कस्टमर केयर में कॉल लगाते हो तो आपको काफ़ी टाइम तक वेट करना पड़ जाता है। लेकिन अगर आपके पास पोस्टपेड कनेक्शन है तो आपको ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा, यानी कि आपको बेटर सर्विस, कस्टमर फैसिलिटी अच्छी मिलने वाली है पोस्टपेड कनेक्शन में। सेकंड एडवांटेज यहाँ पे है बेटर स्पीड का। जो एयरटेल के पोस्टपेड कनेक्शन है ना, उनमें आपको प्रीपेड से बेहतर स्पीड मिलती है। आपने देखा होगा प्रीपेड में अगर आप कुछ डाउनलोड कर रहे हो, पाँच मिनट पहले कुछ और स्पीड थी, बाद में कुछ और है, मॉर्निंग में कुछ और स्पीड आती है, शाम को कुछ और स्पीड आती है, तो यहाँ पे फ्लक्चुएशन काफ़ी है, स्पीड इतनी कांस्टेंट नहीं रहती। लेकिन अगर हम कंपेयर करें पोस्टपेड में तो यहाँ पे आपको स्पीड बेहतर मिलती है। और इस चीज़ के बारे में बहुत सारे लोगों ने रिव्यूज़ और फीडबैक भी दिए हैं कि भाई पोस्टपेड जो सिम है उसमें थोड़ी सी स्पीड आपको बेहतर मिलती है प्रीपेड से। अब थर्ड इसमें एक बड़ा एडवांटेज है कि भाई आपको पोस्टपेड सिम के अंदर फैमिली प्लान का ऑप्शन मिल जाता है। देखो, अगर अभी आप तीन से चार लोगों की फैमिली है आपकी, आप प्रीपेड सिम यूज़ करते हो तो आपको सभी के अलग अलग रिचार्ज करने पड़ते होंगे। लेकिन अगर आप पोस्टपेड पे स्विच कर दोगे ना तो आप एक ही रिचार्ज में, मतलब एक ही बिल में आप चार अलग अलग सिम यूज़ कर सकते हो। तो ये एक बड़ा बेनिफिट है पोस्टपेड का कि आप एक ही सिम पे आप बिल पे करो, उसके साथ तीन एड ऑन सिम अलग से आपको ऑप्शन मिल जाता है, वो आप लेके चार लोगों की फैमिली में सिर्फ एक ही बिल पे उसको यूज कर सकते हो। अब नेक्स्ट इसके अंदर एडवांटेज है डेटा को लेके, इंटरनेट डेटा को लेके, जिसके अंदर तीन है, मैं एक ही में इंक्लूड करता हूँ। एक है बल्क डेटा, दूसरा है नो डेली लिमिट और तीसरा है यहाँ पे आपको डेटा रोल ओवर का। अब इसमें होता क्या है, देखो जैसे कि हम प्रीपेड सिम यूज करते हैं उसमें क्या है कि हम प्लान के अकॉर्डिंग डेढ़ जी बी, दो जी बी, तीन जी बी ऐसे करके रोज रोज डेटा मिलता है। इसमें क्या होता है पोस्टपेड में कि जो भी आप प्लान चूज करते हो, पचास जी बी, सौ जी बी या जो भी है, उसमें वो आपको डाटा एक ही बार में मिल जाता है, आप उसको पूरे महीने यूज़ कर सकते हो। आप चाहे तो जो भी मान लो आपने सौ जी बी वाला प्लान लिया है, चाहे तो आप उसको एक ही दिन में खर्च कर दो या पूरे महीने उसको यूज़ कर लो। इसमें ये रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आपको दिन में दो ही जी बी मिलेगा या आपको एक ही जी बी मिलेगा। आप चाहे तो एक दिन में दस जी बी यूज़ कर लो या अगले दिन आपको सिर्फ दो ही जी बी डेटा चाहिए तो वो आप यूज़ कर लो। तो यहाँ पे कोई आपको रेस्ट्रिक्शन नहीं है, बल्क में डेटा मिल जाता है। थर्ड इसके अंदर ऑप्शन था डेटा रोल ओवर का। अब इसमें क्या होता है, मान लो आपने सौ जी बी वाला डेटा का प्लान ले लिया और आपने पूरे महीने में पचास ही जी बी डेटा यूज कर पाए हो तो कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट मंथ में जो आपको फिर से हंड्रेड जी बी डेटा मिलेगा ना, उसमें आपको जो पिछले मंथ का जो पचास जी बी डेटा आपका बचा था वो रोल ओवर हो जाएगा। नेक्स्ट मंथ आपका जो डेटा है वो वन फिफ्टी जी बी यहाँ पे हो जाएगा। और एक एडवांटेज की पोस्टपेड कनेक्शन के साथ में आपको अलग अलग तरीके के ओ टी टी प्लेटफॉर्म के सब्सक्रिप्शन पे मिल जाते हैं। तो ये सभी यहाँ पे एडवांटेज आ जाते हैं airtel postpaid के। अब हम इसके डिसएडवांटेजेस की बात करें तो सबसे पहला डिसएडवांटेज है airtel postpaid का कि इसके प्लान थोड़े से एक्सपेंसिव है। कैसे देखो, airtel postpaid का सबसे सस्ता प्लान है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, जिसमें आपको एक महीने के लिए चालीस जी बी डेटा मिल जाता है। और वहीं मैं थ्री नाइन्टी नाइन में प्रीपेड रिचार्ज की बात करूँ ना, तो यहाँ पे थ्री नाइन्टी नाइन में एयरटेल 28 डेज तक रोज तीन जी बी डेटा देता है। अगर मैं पूरे मंथ का डेटा यहाँ पे कलेक्ट करके एक साथ में बताऊँ तो वो एट्टी फोर जी बी होता है, लेकिन यहाँ पे डेली डेटा लिमिट आपको तीन जी बी मिलती है। पर पूरे महीने का कैलकुलेट करें तो एट्टी फोर जी बी मिलता है प्रीपेड में और यहाँ पे फोर्टी जी बी मिलता है पोस्टपेड में। तो थोड़े से जो पोस्टपेड प्लान है एयरटेल के वो महंगे हैं प्रीपेड से। अब सेकंड डिसएडवांटेज है कि आपको यहाँ पे प्लान फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिलती। आपने जो प्लान एक बार ले लिया वो आपको पूरे महीने बिलिंग साइकिल तक यूज करना पड़ेगा, उससे पहले आप उसको चेंज नहीं कर सकते। प्रीपेड में क्या है कि भाई आपने कोई रिचार्ज कर रखा है वो खत्म हो गया या आपको ज़्यादा डेटा का रिचार्ज करना है तो आप तुरंत दूसरा रिचार्ज करो और उसको वहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हो। लेकिन पोस्टपेड में ऐसा नहीं होगा, आपने जो एक बार प्लान ले लिया वो आपको बिलिंग साइकिल तक वो वहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। अब नेक्स्ट इसके अंदर जो डिसएडवांटेज है वो डेटा के प्राइस को लेके कि यहाँ पे डेटा का प्राइस आपको ज़्यादा पे करना पड़ता है। देखो एक बेनिफिट तो है पोस्टपेड में कि भाई आपने जो भी प्लान लिया हुआ है मंथली फोर्टी जी बी, सेवेंटी फाइव जी बी या जो भी है, वो डेटा यहाँ पे खत्म होने के बाद प्रीपेड में तो क्या होता है कि आपके नेट की स्पीड स्लो हो जाती है, आपका नेट बंद हो जाता है। लेकिन पोस्टपेड में आपका डेटा की लिमिट खत्म होने के बाद आपका नेट बंद नहीं होगा, स्पीड आपकी सेम रहेगी, लेकिन यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने पड़ेंगे। एक एम बी का दो पैसा, अगर मैं यहाँ पे पूरा एक जी बी का कैलकुलेट करूँ तो यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास में आपको एक जी बी का एक्स्ट्रा जो पैसे हैं वो यहाँ पे देने पड़ेंगे। अब एक जी बी के लिए ट्वेंटी रुपीज़ एक्स्ट्रा थोड़े ज़्यादा है यहाँ पे। अगर मैं इसको कंपेयर करूँ प्रीपेड से तो प्रीपेड में आपका वन फोर्टी एट रुपीज़ का रिचार्ज होता है, जिसमें आपका जो ऑलरेडी प्लान चल रहा होता है उसमें फिफ्टीन जी बी और डेटा आपको मिल जाता है। यहाँ पे वो टेन रुपी पर जी बी डेटा मिलता है, लेकिन पोस्ट पेड में आपको ट्वेंटी रुपी पर जी बी डेटा मिलता है, तो ये यहाँ पे थोड़ा सा महंगा है। अब नेक्स्ट इसके अंदर एक डिसएडवांटेज मुझे पर्सनली लगता है कि देखो जो पोस्टपेड कनेक्शन है उसमें आपके मंथली बिल रेगुलर आते हैं, इसमें क्या है कि आप बीच में उसको पॉज नहीं कर सकते। अब प्रीपेड में क्या होता है कि भाई आपने रिचार्ज कराया मान लो एक महीने का, वो खत्म हो गया, अभी आपको ज़रूरत नहीं है, तो जब आपको ज़रूरत होगी तब आप रिचार्ज करोगे। जैसे कि अभी एग्जांपल करंट का देता हूँ मैं, अभी जिस टाइम पे मैं वीडियो बना रहा हूँ विंटर वैकेशन चल रहे हैं, बहुत सारे लोग जो स्कूल कॉलेज जाते हैं वो बहुत सारे लोग मैंने पर्सनली भी देखा है वो रिचार्ज नहीं कराते जब घर पे रहते हैं, क्योंकि घर पे या तो वाईफाई लगा हुआ है या घर पे कोई और फ़ोन है जिसका हॉटस्पॉट खोल के वो नेट यूज़ कर लेते हैं। अभी उनको ज़रूरत नहीं है रिचार्ज करने की, जब बाहर जाएंगे तब उसका रिचार्ज कर लेंगे। तो यहाँ पे ये चीज़ ऑप्शन जो है आपको पोस्टपेड में नहीं मिलता कि आप बीच में अपने मंथली बिल को पॉज यहाँ पे नहीं कर सकते। और एक डिसएडवांटेज तो प्रीपेड के अंदर हमेशा से रहता ही है कि आपको बिल शॉक कर सकता है, मतलब कि भाई इतना ज़्यादा बिल कैसे आ गया। मान लो भाई आपने जो भी प्लान पोस्टपेड में लिया हुआ है उसे यूज़ करने के बाद जो भी आपका डेटा है उसके बाद आपका नेट तो बंद होगा नहीं। मैंने आपको बताया कि बीस रुपए के हिसाब से एक जीबी का जो आपको प्राइस है वो पे करना पड़ेगा, वो आपके बाद में बिल में ऐड होके आएगा।
मान लो आपने टेन जी बी और एक्स्ट्रा अगर यूज़ कर दिया ना तो आपको टू हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा बिल में ऐड होके आएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। और मे बी इस पर 18 परसेंट जी एस टी और भी लग सकता है। एक और डिसएडवांटेज मैं अभी आपको आगे बताने वाला था, वो भी यहीं पे बता देता हूँ कि भाई ये जो प्लान है एयरटेल में 399 करके 499 करके, इसमें आपको बाद में इनवॉइस बिल मिलता है पोस्टपेड कनेक्शंस का, तो यहाँ पे उसके अंदर 18 परसेंट जी एस टी और इंक्लूड होके आता है। थोड़ी प्लान की जो प्राइस है वो और भी यहाँ पे बढ़ जाती है। तो ये है कुछ डिसएडवांटेजेस Airtel Postpaid के। एडवांटेजेस क्या है वो हमने पहले बात कर लिया। अभी आप इन दोनों के बिहाफ पे खुद डिसाइड कर सकते हो कि भाई आपको Airtel Postpaid सिम लेना चाहिए या नहीं। देखो मैं बस इतना सजेस्ट करूंगा, अगर आप तीन चार लोगों की फैमिली है, एक ही बिल चाहते हो, अलग-अलग रिचार्ज नहीं करना चाहते या उससे परेशान हो, तो आप पोस्टपेड ले सकते हो। आपको पूरा डेटा बल्क में चाहिए, आपको डेली डेटा लिमिट नहीं चाहिए, ओ टी टीज़ के सब्सक्रिप्शन ये सब चीज़ साथ में चाहिए, तो आप Airtel Postpaid ले सकते हो। अदरवाइज प्रीपेड आपके लिए एक बेहतर ऑप्शन है। और एक चीज़ मैं बताऊंगा कि प्रीपेड में भी आपको ये ऑप्शन मिल जाते हैं। अभी बहुत सारे ओ टी टीज़ के यहाँ पे प्रीपेड में भी आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, और जो बल्क में डेटा आपको मिलना होता है जैसे कि पचास जी बी, इस तरीके के जो रिचार्जेस हैं वो Airtel Prepaid में भी अभी आपको मिल जाते हैं। और अभी एयरटेल थैंक्स ऐप जब हम अपने फ़ोन में डाल लेते हैं, वहाँ पे अभी और भी मोबाइल नंबर हम ऐड करके ट्रैक कर सकते हैं कि भाई किसका रिचार्ज कब ख़त्म होना है, कब आप कर सकते हो, तो वो भी चीज़ अभी काफ़ी हद तक बेहतर हो चुकी है। तो पोस्टपेड अगर आपको लेना है तभी आप लो, आपको फैमिली में आपको एक ही बिल चाहिए या फिर आपको यहाँ पे ज़्यादा डेटा और यहाँ पे ओ टी टीज़ आपको चाहिए, otherwise prepaid is best according to me. बाकी आप लोग बताओ भाई आपको कौन सा सही लगता है या फिर आप कौन सा यहाँ पे यूज़ करते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना ऐसे और वीडियोस देखने के लिए। और आप चाहो तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।